कर दो चैनल पर कमेंट कर देना तो यह तुम लोग अकाम था तो इस इध्यान से कम्ट्रीट कर देना अब देखो ज्याद कुछ जिन्दिकी और आइपिएल में बचा नहीं है मेरी टीम जीत नहीं रही है मैं देखी नहीं रहा हूं थाला की थाला का लाश्ट आई पील है तो कभी-कभी मैं थाला को देख लेता हूं क्योंकि भले मैं सपोर्टर आरसीबी का हूं और फिलिंग्स थाला से भी जुड़ी हैं साथी रोहित भाईया को केप्टेंसी पे अटा दिया गया है तो थोड़ा सा बुरा लगा मुझे सुनके बट मैं उनकी बैटिंग देख लेता हूं जोकि लेजेंड लेजेंड होता है भाई वो जब बंदा बैटिंग करता है नो औन एग्जिस्ट भाई नो औन पर्सन केन ए लगा है वो हाँ वो कुछ तो था यह लोग इस्ट्रॉम में घुज गये थे एक लाइटिंग को ढूरते हुए अब इस्ट्रॉम काफी खतरनाक था सती इस्ट्रॉम में डिंग्यू कहती है कि देखो बाई ट्रैवल करने में लंका लग सकती है लेकिन जो हैन कहता है यार मा तो वो को इस्ट्रॉम में जाते हुए एक सिफ भी दिखाता लेकर नहीं पता थी यह कौन सा सिफ है और यह लोग उसके बारें ज्यादा जाज़ परताल भी नहीं करते है देन हम लोग देखते हैं जब यह लोग इस्ट्रॉम के वीच से सटल कर रहे होते हैं तभी यह फियस क पोल्ड बेज कर यहां पे एट क्लो वीष्ट की लंका लगाने लगती तब जोड़ दो यही है में स्टॉम से बाहर निकालेंगे और एट क्लो वीष्ट करते भी ऐसा ही है और जोएना उसकी टीम को यहां से बाहर निकाल देते हैं साथी क्योंकि वो बैरियर नहीं तोड़ पा रहे थी इसलिए वो जोणन उसकी टीम को छोड़ देते हैं और यह लोग आ जाते हैं एक ग्रेव यार्ट पे मतलब हाँ काफी सारा मलवालवा जमा होता है सिप एप टूटे डले होते हैं और वहाँ पे 10-12 सिप होते हैं जो वहाँ की लूट पार्ट कर रहे थे तभी उनमें से एक सिप की नजर जोयन के सिप पे पड़ गई थी और वो लोग काफ यादा हैलाट हो गया होते हैं आर्क की अच्छी हालत को देखकर एपिसोड में रवाई एंड क्या था तो यह जो एपिसोड है ज़स्ट वहीं से स्टार्ट होता है तो आओ देख लेते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है तो इस एपिसोड की स्टार्ट में तुरंती दो सिपाते हैं जो Fearless RK की देख लेट करते हैं और ये देखर की Fearless RK फुली यही परफेक्ट है वो लोग थोड़ा सा हैलेट हो गया होते हैं और तुरंथी सेंटर में जाकर Fearless RK को खेरने के लिए और ज़्यादा आर्क को बुलाने लगते हैं तभी ये सभी सिप जियो यान के Fearless RK की दब देखते हो के थे हैं इसके अंदर से कोई ब्री थोरा फील नहीं हो रहा ताथी क्योंकि Fearless RK पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड और सील था इसलिए ये लोग कुछ भी नहीं देख सकते थे बेकेवल अपनी स्पिचल पाउर के यूज कर सकते थे लेकर अब्वेसली स्पिचल पाउर ही इसका सामना नहीं कर पा रही थी तभी एक बंदर तो नहीं देखा था मैंने पहले भी इस जाज का सामना किया है ऐसा लगता है कि ये एट कलोब वाइड वीशते घिरा हुआ है मुझे उमीद नहीं थी कि सिप की पतवार अभी तक बरकरार होगी अगर ऐसा है तो फिर सिप में कोई प्रावलम नहीं होना चाहिए ऐसा कैसे हो सकता है साथ ये लोग वब्यसली इस फिलसा आर्क की बारे में पहले ही देख रेक कर चुके थे तभी एक बंदा कहता है कि हमें खोज करनी चाहिए और सभी आर्क एक दूसरे के साथ डिसकस कर रहे होते हैं क्योंकि अगर इसमें जोखिम बड़ा था तो हमें इससे काफी ज़्यादा कीमत मिल सकती है लेकिन आप ये सबी लोग काफी ज़्यादा अन्नोन फील कर रहे थे फिलसार की पोजीशन और सिचुएशन से इन्हें नहीं पता था कि अंदर क्या हालत है साथ उनने ये भी देखा था कि पतवार अभी भी बाकी है इसलिए काफी अबनॉर्माल है और इससे उन्हें काफी ज़्यादा प्रॉफिट होगा इसलिए ये लोग फिलसार के बार में पता लगाने के बार में सोचते हैं और तुरंत ही कहते हर कोई साबधान रहे प्रोटेक्टेड है इसलिए ये हाई क्वांटिटी में कोई भी एक्सर नहीं लेते बल्कि एकेबल 100 लोगों को जाज के लिए भेजते हैं साथी ये सेकड़ों फिगर तुरंती अलेट तरीके फिलसर के अंदर इंटर होती है और फिलसर आर का जो बैरियर था उसमें गायब ह हो जाती है और कुछ टाइम के बाद ऐसा फिर होता है जैसी ऐसा भी फिगर समंदर में गायब हो चुकी हो और इनकी कोई ख़बर नहीं मिलती जिससे एक दरजन प्लस सिप में जो बाकी के फिगर्स होती एक दूसरे को देख रहे होते हैं जिसकी बार फिर सौ और लोग फि कुछ तो गड़वड है रे बाबा बुत्रंती कहते हर कोई हमारे राद आपको अफमानित करने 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 हैं मैं बस आफ से एक ऐसान मागना चाहता हूं मैं वदले में रिसोर्स का यूज करने को तयार हूं और उसी टैम पे जब यह सिब यहां से जाने के लिए तयार थे और और ज्यादा लोग फियलेस आर्क में इंटर नहीं होना चाहते थे तभी फियलेस आर्क से एक आवा जाती और फियलेस आर्क का बेरियर धीरे धीरे ओपन होता है साथी पहले इंटर करने बारे लगबग 200 लोग मामुली घायल हुए थे लेकर उन में से कोई भी जान से नहीं मरा था और हैवी लेंजर नहीं था चारतरब दरजन सिप थे और थोड़ी देर की चुप़ी के बाद उन में से एक आदमी जो साब तोर पर इन लोगों का लीड़ा लगता है धीरे से कहता है वो तुरंदी कहते हैं हम केबल स्ट्रॉम में जीते हैं हमने कभी भी किसी भी फाइट में पार्टिसेपेट नहीं किया नहीं किसी बर्ड के बीच में इसलिए मुझे उमीद है कि सीनियर किसी को भी प्रॉब्लम में डालने के लिए मजबूर नहीं होंगे तब जान कहता बेसक यह कोई भी फाइट नहीं है मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि आप रा जो 200 लोग और उनके चैरे की जो जिजक होती है उसके काड़ यह सीनियर जो लीडर होता वो जिजक रहा होता है और तुरंती कहता है आप कहा जा रहे हैं क्योंकि यह परसन उन 200 लोगों की जान नहीं देना चाहता था हो सकता है कि इनकी जान इपोर्डेंट ना हो लेकिन ए इस स्ट्रोम में ही होना चाहिए जोयन की बात को सुनकर वो आदमी तुरंती सौक हो जाता है और तुरंती कहता है क्या आप वाइड डिस्ट्रक्टिव हेवली लाइटिंग को ढूड रहे हैं और अंगले इपल वो लीडर हैरान हो गया होता और कापी डरा हुआ भी दूसर ज जोयन की तो वो यह उचल गई होती है जोयन कुम्भी नहीं थी कि यह परसन भी इसके बार में जानता होगा कि वह डिस्ट्रक्टिव हेवली लाइटिंग यहां पर मौजूद है जोयन क्या कि सीरियस हो जाती है वो कुछ भी नहीं से छिपाता और जोड से से लात्वे कहता बिलकुल जो देखकर वो परसन तुरंदी कहता है आप यहां पर आने वाले पहले परसन नहीं है हाला कि मैं आपको उस जगह पर ले जा सकता हूं जहां पर डिस्ट्रक्टिव हेवली लाइटिंग है लेकिन आपकी तुलनाओं पहले से उन बेवकूफों से की जा सकती है मै जैसा जियो यहां के पास था वो परसन तुरंदी कहता आपका जाना ठीक है लेकिन हम बाहर ही इंतिजार करेंगे लेकिन मुझे लगता है कि अब आप इंतिजार नहीं कर सकते है आपका आर की भी काफी अच्छा है तो क्या बास तरों आपफे जाना चाहते हैं हाला कि इस कि जो वर्ड थे वो ज़्यादा अच्छे तो नहीं थे लेकिन अबिसली जोएन के लिए बुरे नहीं थे क्योंकि वो जोएन को केबल वहां के खत्रों के बारे बता रहा था जहां पे वर्ड डिस्ट्रक्टिव हेवली लाइटिंग मौझूद है साथी लाइटिंग थंडर तलिसमा जो पहले से ही का फिजायर रेयर था और यह कुछ ऐसा था जो कि लाइटिंग पावर को कल्टिवेट करने वालों को दीवाना बना सकता था उस व्यक्ति के हाथ में ऐसे सेकड़ो थे जो यह दिखाने के लिए परियाब थे कि यहाँ पे बहुत सारे लोग आये हैं लेकिन कोई भी वहाँ से उस लाइटिंग को हिला तक नहीं पाया साथ है ऐसा लगता है कि लोगों ने ये जट टैबलेट अब्वेसली बचा कर रखे हुए थे लोगों को बेचने के लिए और इनसे मुनाफ़ा कमाने के लिए क्योंकि साथ इने यकीन ता कि अंदर जाने के बाद कोई भी बाहर नहीं आ सकता तब जान केता है ऐसा लगता है कि आप इन दिनों थंडर स्टोन तलिसमान को काफी अची कीमत पर बेच सकते हैं और जानने आके सिकोर्ली होती है और वो वेक्ती से एकसेट भी करता है वो तुननती केता हमारे लिए चीज़े बेकार हैं लेकिन दुनिया के लिए लग को प्राप्त करने के लिए एक सीड़ी इसलिए जब भी किसी को इसकी जवरत होती है तो यह उनके लिए कापी कीमती होगी और अगर लोग लालची नहीं होंगे तो भला वो इस चीज़ के लिए अपनी जान कैसे गवाएंगे और वो परसन दीरे से कहता है और अब्यसली जोन इस बार में सोचता है क्योंकि उसने कहा तब वो सच था कि हर कोई यहाँ पे श्ट्रॉंग बनने के लिए आया है और अ श्ट्रॉंग से बचकर वहाँ पे जाना चाहते हैं तो इसमें कई कम से कम 10 साल लगेंगे जब यहाँ यह सोचता है तो थोड़ा सा चोग्या होता है क्योंकि इस ट्रॉंग के अंदर जो यहाँ अभी भी टारेक्शन को कंट्रोल करने में कैपबल बिलकुल भी नहीं था ल जोस्तव वह आदमी तुरंती काफी हरान होता है कि जोहन ने अब तक अपने मन को नहीं बदला इसलिए वह तुरंती कहता बिलकुल लेकिन आदा मिलियन बहुत कम है कम सकम एक मिलियन डिवाइन को इपिल उसके लिए जोहन के लाइप और डथ कोई वैल्यू नहीं रखती थी वह अपने बिजनेस में इंट्रेस्टेट था तभी जान बिना किसी इचकी चार्ट के से हिलाता है और उस आदमी की तरफ एक श्टोज रिंग फिक देता है जिसमें दक्स लाख डिवाइन कोई पिल थी जिसके वह जूहन कहता है चलो चले और वह आदमी अबिस लिए श्टोज रिंग को चक करता है और कंफर्म करने वाद तुरंती से लात्यों कहता है आपका से बहुत बढ़ा है इसलिए बहतर होगा आप हमारे सिप में आ जाएं साथ या आप इसे सेफ रहने के लिए हमें लोटा हमें दे सकते हैं अगर आप बच गए तो हम इसे आपको ल और ये आर्ग गायवो का डिंग्यों के हाथ में एक बोटल में आ गई थी जिससे डिंग्यों इस्टोज रिंग के अंदर डाल देती है जो देखकर वो अंदर तुरंती कहता है एसी अंटिस्टोज टेक्नोलोजी उसकी आंके चमक गई होती और उसने तुरंती पेचा लिय था कि दिंग्यों के हाथ की बोटल भी नॉर्मल नहीं थी बलकि वो एक ऐसी जगे बनाने में क्यापवल थी जिसके बारे बात करना भी मुस्किल था वो तुरंती कहता है इसकी बात करने की कोई जाथ नहीं कि ये एक सुपर इस्ट्रॉम को झेल गया बास्ता में इसके अं था कि अगर इन में से कोई भी से प्रॉबलम में है तो ये तुरंती आकर उसकी मदद भी कर सकते थे तो ये परसन तुरंती कहता है आप काफी लगी थे कि आप वाइड क्लॉब बीस्ट से मिले लेकिन आप अगर उनमें से किसी को मार देते तो मुझे डर है कि आपका और भी भयंकर तूफान है तो ये वंदा तुरंती कहता है इस्ट्रॉम में पहुचने के बाद कोई भी आर आसानी से ट्रेवल नहीं कर सकता साथ है इस्ट्रॉम के बीच में है जो सुनकर दूजियान थोड़ा सा हैरान होता और ऑब्यसली डिंग्यों भी चौक गई होती ह साथ ही जय चौक ते वो डिंग्यों की तरब देखता है जिसमें वह भी इंब्यर्स हो कंए uzzremail करते है मैं कुछ नहीं कर सकती न इतना इस्ट्रेवल नहीं चला सकती है ऐसे इस्ट्रॉम में तब्यच कहता है तो आप इतने स्ट्रेवल कैसे चला सकते हैँ जो देकर वंद पतबारे थी जिसका मतलब तक एक ही टाइम में इस सिप को पाँच लोग चला रहे थे जो हाइड टाइम पर इस इस्ट्रोम की पावर को चेक करते थे और उसके एकॉर्डिंगी पतबार को कंट्रोल करते थे ताकि वो इस इस्ट्रोम में काफी आसानी से सटल कर सकें जिसके डूई की डावडी कॉंटिनेंट में मिली थी और जैसे ही वो बंदा अब्यसली चाह किसमें सूखता है वो तुरंती अपनी वोरहेड अपनी वह उठा लेता है दूसर जीवन अब्यसली चालू बंदा था अपने मतलब की चीज निकलवारे के लिए जान कुछ ना कुछ च सथी वहाँ पे जो वर्ड और इजन वो काफी पारफुल है वो दुनिया की हर एक चीज को डिश्ट्रा कर सकती है और ऐसा कहता हो आदमी चाय के कपको ठाकर एक के बाद एक जिप मार रहा होता है और तुरंती कहता है यह काफी अच्छी चाह है तब यहन कहता हम से पहले कि ट्रेवल कर सकते हैं इसलिए कहने की कोई जाओत नहीं उनकी पार बहुत पारफुल है लेकिन वाइड डिक्स्ट्रेप्टिव हैवेली लाइटिंग के सामने यह सब कुछ बेकार है और ब्रोकन इस्टार्ट रियलम में इंटर होने के बाद उनके से ब्लैक लाइटिंग के का डिश्ट्रो हो गए वो सभी जिन्दा चीजों को मिटा सकती है ऐसा कहते हुआ आदमी थोड़ा सा वहारी इंप्रेशन के साथ जोन को देखता है जैसे वो जोन को धमकी दे रहा हो कि तुम्हें भी वहां नहीं जाना चाहिए तो जोन के आवाज काफी कोल्ड होती है उसे उम्मीद थी कि जोन उसकी बात सुनकर हार मारने को तयार होगा क्योंकि वो नहीं चाहता था कि जो यान बे मौत मारा जाए साथ यूसकी उपस्तिती को देखती है जोन समझ गया होता है कि ये और नेश्टली उसे समझा रहा है क्यों हाँ खतरा कितना खतरनाक है लेकि मैं आने से पहले भी मौत से बालबाल बचा हूँ साथ ये डिश्ट्रेक्टिव हैमेली लाइटिंग मुझे ये पाना बहुत जरूरी है और यहान इसमाल करते हूँ उसकी कर्णेस को अविसले अक्सेप्ट नहीं करता तो यह बंदर कहता है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ हा आखिरकार इस कल्टिवेशन का लाश्ट इस्टेज क्या है और असे गया तो वो बंदर जो यान की तरफ देखता है क्योंकि उसे नहीं पता था कितने साहे लोग इस्टेज का पीछा क्यों कर रहे हैं अपनी लाइफ और डेथ का की परवा किये बगैर और अगर वो इसे प प्राप्त करना impossible है ये बंदा अभी भी satisfied नहीं था उसे पता था किया बहुत सारे लोग आए जो वहाँ जाने के लिए तयार थे और मरने के लिए भी तयार थे और जाहिर तो पर उन सबकी ताकत काफी strong थी तो फिर ये लोग आना बंद क्यों नहीं हुए क्या ये चीज बा पाएंगे कि वो mountain कितना उचा है पाबर का कोई ending point नहीं हो सकता लेकिन हर किसी की responsibilities काफी अलग अलग होती है और कुछ रास्तों को योही नहीं रोका जा सकता क्योंकि जिस टैम पे आप कदम आगे उठा देते हैं वही आपकी destiny होती है जिसके बाद आप पीछे मुड कर के अलग थे ये person केवल अपने और अपने लोगों को protect करने के लिए और इस sources को खुजने के लिए ही जिंदा रह सकता है और वो अपने हर एक काम में alert रह सकता है वो किसी भी fight में participate नहीं लेता और अगर ये जरूरी नहीं है तो केवल भाग जाओ और वो हर चीज से बचने की कोसिस करता है इसलिए उसके अपने reason और अपने effect है तो वो बंदर तुरंदी कहता है मैं इसे साफ़ तोर पर नहीं समझ सकता तद मेरा level बहुत कम है लेकिन मेरा नाम चांग यू हुआ है अगर आप इस heavenly lighting से बच सकते हैं तो मैं आपको एक और ऐसी जगे के बार में बता सक करता हूं जिसकी कीमत इस lighting से कम बिलकुल भी नहीं होगी यहां तक कि वह तो पूरे वाइड को डिश्ट्रा कर सकता है जैसे ही वो person यह कहता है जो यान यह सुनता है और उस सादमी की तरफ देखता है ऐसा लग रहा था जैसे यह बंदर दुनिया के लिए पूरी तरीके से टैंसन फ्री हो जिसके बाद जोएं तरफ के लिए उस सुराक को एक्शेंज करने के लिए सरते क्या है जो देखर हो बंदर कहता है अभी यह कहना जल्दबाजी होगी इसलों उस टाइम तक कवेट करने कोई प्रॉब्लम की बात नहीं जब तक भाई जिंदा होकर बाहर आ स अब थी कि वो इस स्ट्रॉम के सेंटर तक पहुंच गये था और जो यान को अपने रियल टार्गेट को फोलो करना था जो की था वाइड डिस्ट्रक्टिव हैवनली लाइटिंग देखते ही देखते महीना बीत गया होता और इस दौरा नों ने कई छोटे बड़े तो चांग हुई हुआ यू हुआ खड़ा होकर जो अनको बताता है साथी चार तरब देखने पर महौल काफी सांत होता है और उनके सामें जो कुछ भी दिखाई देता वो इस्टार्स का एक ग्रोफ होता है ऐसा लग रहा था जैसे यह आपस में गुथा हुआ हो और ये सभ चांग यू हुआ ने जो अनको धोका नहीं दिया था वो तुरंदी कहता है आपके आँगे ब्रोकन इस्टार्स यलम है हम उसमें डर होने की हिम्मत नहीं रख सकते धान रखे ब्रदर ऐसा कहते चांग यू हुआ जो आनको ग्रीट करता है तब ही बदले में जो यान भी उ लेता है साथी कुछ बाद चीत के बाद जो यानों बाकी के दो फेले सार्क पर लोट आये होते हैं चांग यू हुआ भी बहुत जाना डरा हुआ लग रहा था इसलोब वो यहां पे नहीं रुखता और जल्दी ही अपने ग्रुप के साथ निकल गया होता है दोसर्जवान भी अपने आखे से कोड़ लेता है और धीरे से अपने सामने ब्रेक इन इस्टारी अलम को देखता है यहां पे केवल एक इस्टार नहीं बलकि ब्रेक इस्टार्स के काफी इसार इस्टार एक ही जगह पर एक खट्टा हो गया होते हैं और एक अजीब सी जगह बना रहे होत और बचीवी पाउर तुरंती फियले सार्क से जाकर टकराती है जिससे इसकी पतवार में एक बड़ा सा छेथ हो गया होता है और सुपर रेश्ट्रॉम के सामने जो फियले सार्क बिल्कुल भी डैमेज नहीं हुआ था वो इस ब्लैक लाटिंग के सामने सीधा ही डैमेज हो ग बिना ही फियले सार्क को सबसे फास्ट्री स्पीट के साथ सटल करती है और फियले सार्क धुए के गुच्छा में बदल गया होता है और ब्रोकन इस्टारियलम में चला गया होता है और सीन एक पल में बदलता और फियले सार्क एक सांस में उसमें गोस गया होता है और जान क बैसे ही जैसे पूरे वाइड के सी में एक ग्रुप ग्रेवियार्ड बना दिया गया हो और कूडे के धेन यहाँ पे हार एक चीज को गंदा करके रखा हो तभी लेजी तुरंती केतिये साब धान रहें और वो अपने सिर के उपर एक ब्लैक लाइटिंग को देखती है तो तुरंती अपनी हाथे एलिक उठाती और उसकी बाड़ी से लाइटिंग की काफी रेज निकलती है जो ब्लैक लाइटिंग की तरफ बढ़ती है और दोने ही लाइटिंग एक दूसरे रेज़करा कर ब्लास्ट हो जाती है और इनकी डिस्ट्रेक्टिव पाउर आसपास की तरफ बढ़ती है तभी सभी लोग अपनी सेब्टी के लिए औरिजन कोई का इस्तिमाल करते है साथी एक जटके के साथ पूरा ही स्पेस काप गया होता और जाने तरफ दिंग्यों को फियले सर को हटाने के लिए का होता है और उसे और जिया जेंग्वी को स्पेस रिम में आने के लिए का होता है साथ ही यह लोग आव ऑब वाइट डिक्स्ट्रक्टिव हेवेली थंडर लाइटिंग ए एरिया में इंटर हो चुके थे हाला कि लेजी के आसपास होने के कान ऑब वेशली ने ब्लैक लाइटिंग से डेनी की कोई ज़ाओ नहीं थी हाला कि लेजी अपने सामने ब्लैक लाइटिंग को देखकर थोड़ा सा भेचैन होती है लेकिन वो अव्यसली डाइडेक्शन को भी लीड कर रही होती है जिसके बार वो तुरंती के दी चलो चले जिस पर जो आन तुरंती से हिलाता है और वे दोनों ही लोग आंगे की तरफ बढ़ते हुए ब्रेकिंग इस्टार रियलम की तरफ जाने लगते हैं उनका टार्गेट साब तक कि उनने इसके कोर पॉइंट का पता लगाना है जहां के experience को gather कर रहे होते हैं टाइम टाइम पर आसमान से जंगली लाइटिंग की गड़ गड़ा आठ की आवा जाती जो बड़े एरिया में एक अत्रित होती है साथी इस ब्लैक लैटिंग का कोई भी टार्गेट नहीं था साथी ये कापी खाता नाकती और सभी जगाय फैल रही किया था इसलिए फिलाल किसी ने भी उन पर ध्यान नहीं दिया साथी जान और लेजी के टार्गेट बहुत साथी की वे डीप एरिया की तरफ जा रहे हैं और जब वो उपर की तरफ सिरुटा कर देखते तब उन्हें पता चलता है कि वहाँ उपर आसमान में पहले से ही ला ब्लैक लाइटिंग और भी फास्ट होती जा रही होती है तब ही जान तुरंदी के अगर हम इस तरीके से डॉड़ेंगे तो हमारे टुकड़े टुकड़े कर दिया जाएंगे हमें कोई और रास्ता ढूड़ना होगा और असा के तो जाता जा रहा थी यह ब्लैक लाइटिं को स्वैलो कर लेती है और उसे रिफाइन भी फॉर्स फूली कर रही होती है और अंगना इपल लाय जी ब्लैक लाइटिंग के नीचे आ जाती है और वह यह دे देखना चाहती थी क्या हो जो सोच रही है और अगले इपल घने बाजलों से अचानक ही गरचती हुग लाइटि करने में कैपबल नहीं थी तभी लेजी एक और लाइटिंग को पकड़ कर उसे जो यान को सौंप देती है और तुरंति कहते हैं इसे स्वैलो करके उनका पार्ट बन जाओ केबल इस ती तरीके से हम डीपेरिया तक जा सकते हैं लेजी ने जो कहा था वो केबल एक छोटा सा सं फील हो रहा था लेकिन जो यहान जानता था कि उसकी फीजिकल रिष्टेंस के साथ ब्लैक लाइटिंग को अगर वो दबाना चाहता है तो यह काफी कठिन है तब लेजी कहती मैं आपको प्रोटेक्ट करूंगी यह यूनरो कैलिन की तरह तो प्रोटेक्ट नहीं करने वाली और इसे तुरंती अपने मूँ से अबसॉफ कर लेता है जिससे यह जोन की बॉड़ी के अंदर समा जाती है और ब्लैक लाइटिंग जोन की बॉड़ी के अंदर पागल हो जुकी होती है और दे दना दन जोन की बॉड़ी में लंका लगाने लगी होती है जिससे जोन के सभी आक्यू पेंचर फॉर्व और मेरिटियों डिस्ट्रा रही होती है और ब्लेक कार्ट में जो हईान के बॉड्टी में एक ब्लाढ़ की वाड़ हो रहा होते हैं और यह लाइटिंग जो 97 की बॉड़् यान के क्रेंट करते हैं दूसरे जन भी हार नहीं मानता और ब्लेक लाइटिंग को बर्दास करना कंटीनू रखता है उसकी बोड़ी में चोटे ठीक होती जा रही थी और लगती जा रही थी साथ इस बार जन को पता था कि पावर का यूज के विन ऐसे रिफाइन करना काफी मुश्किल होगा इसल crane farm heart को अक्टिवेट करता है और दोनों अलाग अलाग पावर थी लेकिन दोनों के इनरिजी काफी वाइट होती है और flame heart की पावर काफी ज़्यादा expand होती है जब कि lighting power अभी भी cable limited थी इसलिए अपनी flame का यूज़ करते हैं जोन को इसकी power को control करने में मदद मिलती है जिसके कुछ दिनों बाद जोन दूसरी lighting को absorb करता है और उसे भी refine करके अपनी body का part बना लेता है और इसके successful rate का reason जोन की 3 art of flame थी क्योंकि यही चीज ही इसके wild औरे को control कर सकती थी हालक इतने के बाद भी लेजी जोन को तुलंत जाने नहीं देती बलकि पहले के बाद दूसरे दूसरे के बाद तीसरे तीसरे के बाद दसवे lighting bolt को जोन को absorb कराना continue रखती है और दूसरे तब जोन बिल्कुल भी सिकायत नहीं करता क्योंकि black lighting को refine करने से जोन की physical power तेजी से पढ़ रही होती है और जोन के lighting fee में 10 black lighting condense हो चुकी थी और हर एक black lighting 100 square meter के बराबर थी और जोन ने 10 black lightings को absorb किया था इसलिए 2000 square meter का जो lighting fee था वो 3000 square meter का हो चुका होता है हाला कि बले जोने refine करने का ज़्यादा थर credit जो यान के flame of heart को जाता हो लेकिन flame of heart भी जो यान की powers का ही पार्ट थे इसलिए यह कोई surprise की बात नहीं थी कि जोने रेपाइंट करने के ले इस चीज का यूज कर रहा है तभी लेजी तुरंदी कहती है जाते रहो और इस टाइम की दोने रेपाइंट करना बंद मत करो कहना था उसके according वो white destructive thunder lighting को महसूस कर सकती थी इसलिए उसका माना था कि जो यान का इसको अपने use के लिए refine कर पाना अभी भी थोड़ा मुस्किल था दूसरी तरफ ये सुनकर जो यान भी अपने सिर को हिला देता है दूसरी तरफ जो यान भी से हिला कर obviously इसमें आगे बढ़ना continue रखता है और जितनी जाला black lighting हो सकती थी उन्हें absorb करना ये start करता है हालकि उन में से एक भी black lighting अब उन पर नहीं हो रही होती ऐसा लग रहा था जैसे black lighting अब इने अपना एक पार्ट मानती हो लेकिन कुछी टाइम के बाद दूर से black lighting cloud एक बार बापस से उनकी तरफ आते हैं जिसमें जब ब्लैक क्लाउड का एक काफी बड़ा tornado होता है जिसमें अंगिनत lighting sign हो रही होती है तब ही लेजी तुरंती कहती है थंडर प्लप और काफी हैरान होती है और जन भी obviously थंडर lighting मे मैंने वहां पर देखा था जहां red star पर मुझे seal कर दिया गया था इसमें lighting power की काफी rich power है लेकिन मेरे सामने की lighting power इससे भी ज्यादा खतरनाग और दूर से तेज अबाग गिर रही होती है लेकिन ऐसा लग रहा होता है जैसे यह आसमान से किसी जहनने से गिर रही हो जिसके ब इन फिगर्स को देखता है तो जहां थोड़ा सा हैरान होता है तब जहन कहता है और भी लोग यहां पर आए हैं उसी टाइम पे एक ग्रोप को लीड करने बाले एक परसन अपने सिर्कों गुमाते हुए लेजी और जो यान की दब देखता है दूसरे पिहान एक वाज जो य लाइटिंग क्लाउड के बीच में ब्लैक आइरन के जाएंट पैलेस की तरह खड़ा हुआ होता है साथी लाइटिंग के एंडिंग में आप जितना ज्यादा क्लोज जाते हैं यह उतना ही सांधार होता जाता है और दास हजार फी टूचे आसमान से गिरता हुआ सा लगता ह साथी यहाँ पे इन चीजों को देखर आपको फील होता है आप कितने ज्यादा important less है यह तक कि यहाँ की लाइटिंग को देखर ज्यान आहे भारने के लाबा कुछ नहीं कर सकता था और इस चौकाने बाले लाइटिंग C को देखते हुए ज्यान कहता है केवल thunder heart ही ऐसा कर सक क्या ऐसा हो सकता है why destructive heavenly lighting its castle के अंदर मौजूद हो और ज्यान अपनी आखे से को लेता है तब ही लेई जी कहती है जरूरी तो नहीं बस जाओ और देखो तो मैं खुद पता चल जाएगा साथी वो तुरंती अपना से लाती जैसे ऐसा लाग रहा था कि वो इन में से एक या दो का पता लगाने भी capable हो तभी जान भी तुरंती से लाता और चारो तब देखता है इसके लाव वे सभी पैलेस की तरफ जा रहे होते हैं तो जो लोग पैलेस की तरफ जा रहे थे भी नॉर्मल लोग नहीं थे साथी चांग यू हुआ का ये कहने कर रिजन की साथ उन में से कोई भी जिन्दा नहीं बचा ये सिर्फ इसलिए था क्योंकि वो कभी अंदर नहीं आया था और कई पावरफुल लोगों में हमेसा ही ऐसे लोग होते हैं जिनने तंडराट की गहरी समझ होती है यहां तक कि वो ये भी जानते हैं किसे कैसे solve करना है और इसमें कैसे इंट दिया गया होता हाला कि जोहनों लेजी पैलेस की तरफ बढ़ रहे तो पैलेस में पहुचने वाज जोहन ने पाय था किया एक से ज्यादा लोगों का ग्रूप आ रहा था और पैलेस के सामने एक बड़ा सा चौक था और चौक पर सेक्रो लोग थे और सब की ध्यान को कीचन कॉम्टीसन करना चाहते थे साथी जोहनों लेजी भी यहाँ पर चौक पर उतरते हैं बेश सभी लोग अलग-अलग तरीके से काम कर रहे थे लेकिन सभी की नजनी नाइन प्लेट फॉर्म पर ही होती है साथी अगर आप ध्यान से देखो तो आप देख सकते थे कि इन फ्लो पासकता यह आपकी पावर पर डिपेंट करता है और इसका आधार यह कि आपको अभी प्लेट फॉर्म पर सभी फिगर्स खड़ी हो गई होती है और वो प्लेस के सामने लाइटिंग बॉल को देख रही होती है साथी वह तुरंदी कहता है मुझे पता है कि आप सभी लोगो मुझे आसा है कि इस बार आप से भी लोग टाइम बरबाद नहीं करेंगे और अपनी पूरी पावर के यूज़ करके एक ही जटके में इस थांडर बॉल को तोड़ देंगे और उनकी आँखों में लाइटिंग साइन हो रही होती है और वो इस बॉल को तोड़कर जल से जल चाहते थे तो चलो गाइस यह एपिसोड अब यह है अंड होता है मिलते हम नेक्स एपिसोड पर बाइवाय थेर फैमली